मेरी मम्मी कहती थी कि ज़िंदगी गोलगप्पे जैसी होंदी है, पेट भले ही भर जावे, मन नहीं भरता।
दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, अक्षय कुमार की फ़िल्म रक्षाबंधन और आमिर खान की film Laal Singh Chaddha box office पर काफ़ी ज़बरदस्त कमाई कर रही। वहीं आज हम बात करेंगे इन दोनों फ़िल्मों के अभी तक के टोटल कलेक्शन के बारे में और आपको बताएँगे इन दोनों फ़िल्मों का अभी तक का टोटल बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फ़िल्म ने मारी आज बॉक्स ऑफ़िस पर बाजी और कौन बना आज का बॉक्स ऑफ़िस का सबसे बड़ा किंग। तो दोस्तों, ये सब जानने से पहले बात कर लेते अक्षय कुमार की फ़िल्म रक्षाबंधन के बारे में। आपको बता दें, रक्षाबंधन फ़िल्म का बजट लगभग सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा था। वहीं इस फ़िल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया और लगभग फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फ़िल्म को लेकर काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिली और काफ़ी पॉजिटिव वर्ड ऑफ़ होने की वजह से इस फ़िल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफ़िस पर रिलीज़ होते ही आठ करोड़ बीस लाख रुपए से ज़्यादा की ओपनिंग की। वहीं फ़िल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में भी काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ देखी गई। वो फ़िल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफ़िस पर छह करोड़ चालीस लाख रुपए कमाए, लेकिन फ़िल्म के तीसरे दिन सैटरडे होने की वजह से इस फ़िल्म का कलेक्शन थोड़ा सा बढ़ा। वो फ़िल्म ने अपने तीसरे दिन सैटरडे को बॉक्स ऑफ़िस पर सात करोड़ दस लाख रुपए का आंकड़ा पार किया। वहीं इस फ़िल्म को अभी तक बॉक्स ऑफ़िस पर रिलीज़ आज चार दिन हो चुके हैं। और रिपोर्ट्स के मुताबिक अक्षय कुमार की फ़िल्म रक्षाबंधन अपने चौथे दिन यानी आज बॉक्स ऑफ़िस पर काफ़ी अच्छी ग्रोथ पाते हुए नौ करोड़ पचपन लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फ़िल्म का चार दिनों का total Indian box office collection इकतीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए हो जाएगा। और अगर इस फ़िल्म से आमिर खान और करीना कपूर खान की फ़िल्म Laal Singh Chaddha का कंपेयर करें तो Laal Singh Chaddha फ़िल्म का बजट लगभग एक सौ अस्सी करोड़ रुपए से ज़्यादा था, लेकिन इस फ़िल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने बिल्कुल भी पसंद नहीं किया, जिस वजह से पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फ़िल्म को सिर्फ़ टू पॉइंट फाइव स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा था फ़िल्म का कलेक्शन काफ़ी कम रहेगा। लेकिन इसके बावजूद आमिर खान की फ़िल्म Laal Singh Chaddha अपने पहले दिन बॉक्स ऑफ़िस पर 12 करोड़ रुपए से ज़्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही। इसी के साथ इस फ़िल्म के दूसरे और तीसरे दिन के कलेक्शन में थोड़ी सी ड्रॉप देखने को मिली। वो फ़िल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफ़िस पर ड्रॉप आते हुए सात करोड़ छब्बीस लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फ़िल्म का तीसरे दिन का सैटरडे का कलेक्शन थोड़ा सा बढ़ा। वो फ़िल्म ने अपने तीसरे दिन सैटरडे को बॉक्स ऑफ़िस पर थोड़ी सी ग्रोथ पाते हुए आठ करोड़ इकतालीस लाख रुपए के आसपास कमाई की। इसी के साथ इस फ़िल्म को भी अभी तक बॉक्स ऑफ़िस पर रिलीज़ हुए आज चार दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट के मुताबिक आमिर खान की फ़िल्म Laal Singh Chaddha अपने चौथे दिन यानी आज बॉक्स ऑफ़िस पर दस करोड़ तीन लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फ़िल्म का चार दिनों का total Indian box office collection सैंतीस करोड़ इकतालीस लाख रुपए के आसपास रहेगा। तो दोस्तों, आज के कलेक्शन के मामले में तो आमिर खान की फ़िल्म Laal Singh Chaddha मारेगी बॉक्स ऑफ़िस पर बाजी, जिस वजह से आज के सबसे बड़े सुपरस्टार बनेंगे आमिर खान और दूसरे नंबर पर रहेगी अक्षय कुमार की फ़िल्म रक्षाबंधन। लेकिन अगर आपने इन दोनों फ़िल्मों को देखा है तो आपको इन दोनों फ़िल्मों में से कौन सी फ़िल्म की कहानी सबसे ज़्यादा पसंद आए? आप इन दोनों फ़िल्मों में से कौन सी फ़िल्म को कहोगे 2022 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सबसे बड़ी फ्लॉप फ़िल्म आमिर खान की फ़िल्म Laal Singh Chaddha को या अक्षय कुमार की फ़िल्म रक्षाबंधन को आपकी राय नीचे कमेंट कर ज़रूर बताएँ। हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करो। जाते जाते आपको हमारे चैनल कलेक्शन टेक को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट ट्रेंड के डेली बॉक्स ऑफ़िस की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले।